गुड़ाप्रन स्प्रेंट संफ्लार गुजाती माजियम द्वारा तमारू स्वागत छे आज आपले दोरण आठमा हिंदी माँ पार्थ नंबर नौ मुम्ता इना विशेवात कर छुँ जना लेख़क छे जैई संकर प्रसाद तो जैई संकर प्रसाद का जन्मत तरीस एक ये मुलत हो कवी है उन्होंने नाटक कहानिया निबंद और उपन्यास पी लिखे है उनकी रचनाव में मुख्य रूप से भार्थ की एधियासिक संस्कृतित की जलक मिलती है उनके प्रमुख नाटक है चंद्रगूप्ट, सकंदे गूप्ट, ध्रुवश्वामेनी, कामा यानि उनका प्रसित सुप महाकाव्य है उनका निदन चौद एक 1937 को हुआ तो जही संक्र प्रसाद्वारा रचित इस कहानी की नाई का ममता है, ममता विद्वा है, रोहतास दुर्ग के मंत्री चुंडा मनी अपनी इस एक मात्रस ने है, पालिता पुत्री के दुख से अंत ब्यास करते हैं, किन्तु पिता द्वारा विजवाय स्वानों भारों को ममता लोटा देती है, डोल्यों में च्छीप कर बेठे पर्ठान सेनी को ने अगले ही दिन दुर्ग पर अधिकार कर लिया, तुंडा मनी वहीं मारे गए, किन्तु ममता वहां से सुरक्षित कासी के उ ममता दीपक के आलोक में पाट कर रही थी कि एक विशन और हतास आख, कृती ने आश्रे मागा, संचक शंकोज पुर्वक ममता ने अथिती धर्म का पालन करते हुए, उस पति को आश्रे दिया, वह पति कोई ओर नहीं हुमायू था, जिसने सुबह होने पर अपने एक सेनिक मिर्जा को इस वुर्दा की तुटी जोपड़ी बनवाने का आदिश दिया, ममता अब सत्तर वस की हो चली थी, हचानक उसे एक अश्वा आरोई की आवाश्य ने दी, जो उसकी जोपड़ी के बारे में पता पूछ रहा था, ममता उस मुगल अश्वा होरी को वह स्थान पूप कर अनन्त यात्रा पर चली गए, वस थान पर एक आकरशक मंदिर बना, जिसके सिला लेख पर सातो देश के नरेश हुमाई और उसके पुत्र अकबर का नाम तो था, किन्तु ममता का कहीं जिक्र तक नहा था, लेके वित्रा आईकेवी वारता छे, जेना विश आपड जोई, तो जो देखो, के रोहता सग दुर्गी के प्रकोष्ट में बेठी हुई यूती ममता सोन के तीक्ष्ण गंभी प्रभा को देख रही थी, मन में रेदना मस्तक में आंधी, आखो में पानी की बरसात लिएगा विकल थी, अलेके रोहता सग दुर्गी नों जे रूम तो तेमा बेठी-बेठी ममता छे, तीक्ष्ण अने गंभी थोई, अने प्रभाहने जोई रहे थी, इना अमन मा अनेक्रकानी वेदना हाती, एनू जे मस्तक छे, आदियो थी परेलोतु आखमा पानी हैता, तो एविरी ते ये बेठी हैती, वह रोहता सग दुर्ग के मंतरी तुन्डा मने की एक मातर दोहीता थी, ते रोहतास दुर्ग छे, एक द्राज्य असे, तो एना जे मंतरी छे तुन्डा मने, एने एक मातर पुत्रिय थी, उसके लिए कोई अभाव होना असंभाव था, परन्तु वह विद्वा थी, एनना माटे था, अनके अभाव वह ये असंभाव था, परन्तु वह विध्वा थी, उसकी विद्वाम डां का अंत कहां था, लेके एनी जे परिशानी छे, एनों अंत क्या अथा, चुन्डा मने ने चुक चाप उस प्रकौर्ष में प्रवेश किया, अनके चुन्डा मने लेके ना जे पिता छे, एनने चुक छे ए शोन नो जे प्रवाद चलत तो तो एमा पोतानु ध्यान छे केंद्रित करती रही अने बेसुद थेगी ती पिता कान न जान सकी लेके पिताई वायने खबर न पड़ी चुंडा मनी व्यत्थित फो उठे लेके चुंडा मनी छे चिंतित थेग्या स्नेह पाली ता पुत मन्तरी छे नि तो इना माटे के सुंड करिए यह स्थिर न कर सके थे लेके नकी न करी सेक्या लोटकर बाहर चले गेलेके ये पाछा रूमनी बाहर चली चलता थे गया उसा प्रहय होता लेके यो गणिवार थेतू पर तो आज मंत्री के मन में बढ़ी दू चीस ता थी लेक पग छे सिधा नोटा पड़ता लेके नेक प्रकना विचेर छे आवा लागे एक पर बीत जाने पर फिर बंता के पास आये फिर तो पर थाष आये संुख 13 लखुंँ थो थे गियो वरी पाछ आते मंत्स जाविया उस अ मैं उनके पीछे 10 सेव चांदी के बड़े थालो में कुछ लिए खड़े थे लेके नी पाच्छर 10 सेव को देछे ए चांदी ना बड़ा मोटा मोटा एके थाल ले यहने उबाहता कितने ही मनुश्य के पज सब्द सुन ममता कुम कर देखा लेके कितलाक मनुश्य ना पगनो अवा जाओता मंता यह 35 वल्याण जोयू नेके के लाक मनुष्य ना पबनो अवा जाई हो ळेके मंता छे ने पाच्छर तेरे लिए बेटी उपहार है कहकर चुन्डामनी ने आवरण उप लेट गिया लेके बेटी तरा माट diffé घृति लेके उफाल छे एवुकाई अने चुंडा मनी छे इने पोताना जे थाड़ना जे धाकेला वस्तरों एने बदा खोड़ी नाकिया स्वाण का पीला पन उस सुनेरी संध्या में विक्रण होने लगा लेके स्वाण नो जे सुना नो जे कलर तपीलो कलर तो एने जोई अने संध्या पन विक्रण थाईगी लेके संध्या बूजाई गई मंता चो कूठी लेके मंता छे आस्चरे चाकितेगी इतना स्वाण यो कहां से आया लेके आटलो बदुसोनू आभी यो किया थी चूप रहो मंता यो तुमारे लिके रही है लेके तू बंते जाबदु तरह माटे चे तो क्या आपने सत्रू का उतकोच शिकर कलिया पिता ज लोटा दीजिए पीताजी हम लोग ब्राम्मान है इतना सोना लेकर क्या करेंगे लिक आने पाचु दे जियो पिताजी आपने तो ब्राम्मान ची आब दुआटलू बदुआ शोनुले अना आप प्रेशू करशू तो इस पतन और मुख प्राचिन सामत वेंस का अंत समीफ हे बेटी लेके आज ए प्राचिन सामन्त वांस छे तुएनों अंत छे ये नजिक छे किसी भी दीन सेर सार रोथ तास दुर्ग पर अधिकार कर सकता है लेके होमना जी के किसी भी देने लेके क्यारे पौन सेर साथ छे एर प्रोह ताक्स दुरुपर अधिकार करी लेशे उस दिन मंत्री वी मंत्री तो नो रहेग लेके क्यारे मंत्री नो रहेई सके तब के लिए बेट लेके एटला माटे थोई खें भगवान विपत के लिए इतना आयो जन लेके मंता छे बोले छे के बगवान मुशी बतो माटे थाई अणने एटलु बधु अध्यार पृता जे परम पीतागी इच्छा विरुट इतना साहस। ने कोई पन बे मूठी अनाज नहीं आपे या असंभव होए लेका आ असंभव छे फेर दीजिये पिता जी में काप रही हूं लेके फेर आप होई के हूं द्रूदी रही चू इसकी चमक आप खोको अंदा बना रही है लेके आज शुनानी चमक छे एक मैंने अंधड़ी बना चूटा मनी चलेगो लेके तुम मुर्ख चे एव कैए यह नहीना पिता जीच्छे त्यां ती वय आग्या दूसरे दिन जब डोल्यों का तता आ रहा था मन्त्री चूटा मनी का हदे धंड़क करने लगा लेके बिजे दिवसे चे एट डोल्यों का तता था लेके डोलिचे आवी रहती त्यारे मंत्री चुल्डा मनी छे नुर्दै धगदग करवा लाग्यू। वे अपने को रोक ना सके लेके पोताने रोकी ना सकिया। उन्होंने जाक रोताक दुर्ग के तोर्ण पर डेलियों का अवतर्ण खुलवाना चाहा। लेके ए जई इने रोताक नो जे त तोर्ण तो डेलली उपर इने इने खुलवानू किदू। पठाणोंने कहा यो मैलाओ का अपमान करना है। जे पठाणों तैने किदू। क्या तो मैलाओनू अपमान करवा जेवू छे। बाद बढ़ गई। वाद छे आगळवदी गई। तलवारे खीची मंत्री वही मा राजा रानी और को सब छली शेर्षा के हाथ पड़े। राजा रानी और जे बदा सेव कोता तो ये शेर्षा नी हाथे पगे जोड़ी ली था। निकल गई मंत्री में परे हुए पठाण सेनिक दुर्ग भर्ण में फेल गए परंतु मंता न मिली। ये जे डोली मां बेठ खेला जे बदा पठाण होत्ता जे सेनिक ता ये बदा दुर्ग भर्ण मां फेल गए लेके आखोग जे किलो तो येमां फरी गड़िया। पड़ेंत मंता मिली। ये पड़ेंतु मंता छे ना मली। कासी के उत्तर में स्थित धर्म चक्र विहार मोरियो और गूप्त सम्राटों की किरती का खंडर था। कर रही थी। ये आजे खंडर थो तो ये सिखरो वाड़ वाड़ वातु और एमां प्राचीन इटों और जे मिटी वे लेके माटी वे इना थी भारती शिल्पी और विपूती गिरीस में लेके उनाणानी चंदरी का से स्वयम सीतल कर रही थी। ये थंडी करी रही है थी। लेके वाड़ जे जगिया तेनों वातार वाणतु जहां गवतम का उपदेश ग्रहान करने के लिए पंचवर्गी भीख्षू पहले मिले थे। लेके जहां ही के गवतम भूध छे तेनों उपदेश ग्रहान करवा माटे थोई। अने पंचवर्गी नाजे भीख्षू का तो त्याया पेला अमड़े लाता। उसी स्तूप के पगवानेश पगणावस्षेश की मलिन छाया में एक जोपडी के दिपालोक में एक स्त्री पार्ट करी थी। पाहेसु दे राखी ची आनो पच्छी वीडियो बिजो वीडियो चे आपने पच्छी जोशू